Hello Friends, Rapid Vision Series में आप सभी का स्वागत है जहां पर हम बात कर रहे हैं आपके RCC subject की आज का topic भी आपके लिए कहीं न कहीं काफी important है जहां पर हम बात करेंगे design mix से related इससे previous में आपने cover किया था किसर nominal mix क्या होता है और design mix क्या होता है अब यहां पर जो question उरता है किसर डिजाइन mix क्या है जब भी हम किसी design mix की बात कर रहे होते हैं तो उससे पहले हमें कुछ common data required होता है क्योंकि भी आप किसी design mix की बात कर रहे हैं यहां पर हम discuss करेंगे रहे हैं अब जब हम common data की बात करते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए grade of cement क्या रहने वाला है देखिएगा यहां पर मैं जो आपको design mix की बात करूंगा वह मुस्टी मैं M20 grade आपको उसके steps भी बताऊंगा और उसका calculation भी बताऊंगा steps सबके सेम रहने वाले हो चाहे M20 grade हो M25 हो M30 हो यह 35 हो बट जब हम उसके calculations की बात करेंगे तो calculations में मैं आपको M20 grade का calculations बहुत easily कर वाऊंगा clear है तो पहले common data देख लेते हैं common data मिलेगा तो हम आगे का काम करेंगे ठीक है grade of concrete में हम कौन सा यूज कर सकते हैं मैंने आपको भी बताया सर आप M20 यूज कर सकते हैं, ठीक है M20 से एबो यूज करते हैं, आप M25 यूज कर सकते हैं, जो भी आपको यूज करना है वो आप यूज कर सकते हैं, यह आप सभी जानते हैं कि सर M क्या रिपरजेंट करता है, सर M रिपरजेंट करता है, आपके पास मीक्स को रिपरजेंट कर क्यूब टेस्ट में हम क्या लेते हैं तीन क्यूब लेते हैं उनकी स्टेंथ को फाइंड आउट करते हैं आफ्टर 28 डेस पर क्लियर है जो आपके पास किसमें आती है सर या तो मेगा पासकल में होगी हम उसको न्यूटन पर एमम स्क्वेर बोलेंगे ठीक है उसके बाद आता ह है सर टाइप सोब सिमेंट यहां पर जब भी हम डिजाइन मिक्स की बात कर रहे होते हैं तो यहां पर सर कौन सा मिक्स हम यूज कर रहे हैं तो यहां पर जब हम सिमेंट की बात करते हैं तो सर यहां पर आप ओपी सी सिमेंट यूज करेंगे जो मैंने आपको अलड़ी बता ह अब जब यहाँ पर हम OPC cement use करेंगे तो OPC cement के भी क्या है सर आपके पास different different grade है बिल्कुल है सर कौन कौन से grade है तो जिसमें हम बात करते थे सर आपके पास एक होता सर OPC 33 होता है और एक सर आपके पास OPC 43 होता है और एक हमारे पास OPC 53 होता है यह different grade होते है यहां से भी questions frame किया ज करेंगे अब हम डिजाइन मिक्स की बात करेंगे तो हम स्टेंडर ही यूज करेंगे दियर तो स्टेंडर में आप को यहां पर OPC 43 यूज करेंगे यह स्टेंडर है यह कोशन्स पूछे जा सकते हैं आपके इंटर्यूमन एक और कोशन्स सर यह 33 43 53 क्या रिप्रजेंट करता है यह रिप्रजेंट करता है आपके पास compressive strength of cement after 28 days ठीक है अब इस strength को हम मोल्ड टेस्ट करते हैं अब जो मोल्ड का साइज होता है आप यह 0.70 x 0.70 cm होता है दियान दीजेगा यहां पर मोल्ड टेस्ट होगा और यहां पर क्यूब टेस्ट होगा यह आप जानते हैं उसके बा करेंगे और रहेगा आपके पास 20 mm यूज करेंगे कितना करेंगे सर 20 mm का यूज करेंगे क्लियर है उसके बाद आता है सर exposure conditions देखेगा जब भी हम exposure conditions की बात यहां पर करेंगे तो आप for example कोई भी condition हो सकती आपके पास six tag की exposure condition होती है mild, moderate, severe, very severe, extreme, clear है यह आप जानते हैं तो ह हमारे पास यहां पर conditions क्या हो गई है सर mild हो गई है, सर यह कहां से पता चलेगा कि condition mild है तो इसके लिए आपको जाना होगा IS456 table 3 में जाना होगा, कहां जाना होगा सर आपको IS456 table number 3 पे जाना पड़ेगा, ठीक है आपने क्या करना है, अपना code उताना है IS456 और आपको table 3 पे होना चाहिए, जो minimum cement content होना चाहिए और आपके पास कितना होना चाहिए, 300 kg पर मीटर क्यूब होना चाहिए, कितना होना चाहिए सर, 300 kg पर मीटर क्यूब होना चाहिए, ठीक है, यहां पे भी आप कहां जाओगे सर, तो इसके लिए आप एक table देख सकते हो, और table है IS456, यह table क के बाद आता है workability of slump, यहां पर जो workability of slump का, जो criteria रहेगा, कितना रहेगा सर, आपके पास हो 100 mm, तो यहां पर आप बता सकते हो, कितना रहेगा सर, 100 mm, तो इसके लिए भी आप कहां जा सकते हैं, आप table में जा सकते हैं, और table भी कहां देखिएगा, टेबल रहेगा, आपके के बाद आता है, सर, transportation time, देखेगा, transportation क्या है, कि आपने क्या कर लिया, साइट पे आपको design mix बना लिया, अब आप उसको transport कर रहे हैं, मतलब एक place से दूसरी place तक, तो जो transportation का जो time होना चीए है, आपके पास, कम से कम 30 minute के अंदर आपको उसको transport करना होगा, कि के तो यहां पर में लिए देता हूँ, 30 minute, यह है, उसके बाद method of placing, अब ऐसा तो नहीं है, कि आपने design mix बना दिया है, concrete बना दिया है, उसको place तो करना पड़ेगा, जब आप place करेंगे, तो उसको आप by pumping करेंगे, ठीक है, तो यहां पर क्या रहेगा, सर, यहां पर pumping से करेंगे, ठीक है, यह बाद जहान रखना, उसके बाद आता है, सर, standard deviation, जब standard deviation की यहां पर बात की जा रही है, तो इसके लिए आपको table में जाना है, कहां पे, दीखिएगा, standard deviation के table में जाना है, table में, सबसे पहले तो code पता होना चीन, तो code रहेगा, यहां पर is 10262, ठीक है, यहां पर जाना है, औ और table number आप 2 पे जाएगे, कहां जाएंगे, सर, table number 2 पे, ध्यान दीजेगा, मैंने कहां कहा, कि हमें, सर, standard deviation कहां से चेक करना है, तो आपको जाना है, IS10262, जो किसका code है, design mix का code है, मैंने आपको बताया था, कि एक nominal, grade of concrete होता है, design mix होता है, nominal, जो रहता हो, आपका based होता है, और जो आपका क्या होता है, design mix होता हो, based होता है, code, code क्या है, 10262, ठीक है, जो table number 2 पे मिलेगा, जैसे, for example, मैं M20 कर रहा हूँ, तो M20 का standard deviation कितना है, सर, आपके पास 4.0 newton पर mm2, ये रहा आपका, ठीक है, तो यह बात आपको ध्यान दखनी है, है, clear है, total कितने points है, no points है, कहीं ना कहीं, किसी ना किसी format में questions से पूछे गए है, clear है, next देखेंगे, यहाँ पर सर, types of course aggregate, कि सर, हमको कौन सा course aggregate यूज़ करना है, तो यहाँ पर crust angular aggregate यूज़ करना है, आपको, कौन सा करना है, सर, crust angular aggregate, crust, angular, aggregate आपको, यूज़ करना है, ठीक है, उसके बाद आता है, सर, maximum, सिमेंट के, आपने minimum काईटेरिया देख लिए, maximum कितना होना चाहिए, सर, आपके पास, 450 होना चाहिए, कितना होना चाहिए, सर, यह होना चाहिए, आपके पास, 450 केजी, पर मीटर, क्यूब, एक मीटर क्य होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा, 450 होना चाहिए, इसके लिए आप टेबल देख सकते है, IS456, क्लॉज नंबर 8.1 सम्थिंग है, ठीक है, मैं एक जैक बता पा रहा हूं, बड़ कोई बात नहीं, यह होगा, IS456, क्लॉज नंबर 8.242 सम्थिंग है, ठीक है, यह आप प्रेंबंड e ray, grade of concrete की बात कर रहा हूं, ठीक है, अगर होँगा पे water cement ratio की बात करते हैं, तो कहाँ जाना आपको, IS456 5 पे जाना है, तो यहाँ पर भी मैं बिल्द दिख सकता हूं, कहाँ जाना है, सर आपको, IS456 तेबल नंबर 5 पे जाना है, अगर मैं यहाँ पर mild conditions ले रह find नहीं है वह यह क्या है fine aggregate है अब जो fine aggregate मैंने आपको बताया था दिखेगा course aggregate आपने बोला सर क्रस्ट एंग्लर एंग्रिगेट आप इसको क्या बोल सकते हैं हार्ट ग्रेनाइट ब्लास चिप्स भी बोल सकते हैं ठीक है आप तो यहां पर जो fine aggregate यूज करेंगे और in your sand कौन से जोन में आता है जोन टूमें आता है तो यह आप यहां पी लिख सकते हैं ठीक है तो यहां पर ऊसकता आपके पास कौन सा साथ in your Send मैं लिग देता हूं इन्योर सेंड यूज गरना बो ठीक है जो आपका John two के अंदर आता है क्या आता है सर John two जिसको हम क्या बोल सकते हैं Medium Fine Aggregate बोलता है तो यह भी आप लिख सकते हैं क्या बोला जाता सर इसको Medium Fine Aggregate तो यह तो है आपके पास जो common data कि अगर आप कभी design mix बना रहे हैं तो उस design mix से पहले आपको कौन कौन से data required होने चाहिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like and share कीजिए